Hello and welcome to my channel SK Helping Hand Tutorials. Friends, अब आपका GPF अमाउंट निकालना बहुत ही सरल हो गया है। आप स्वयं इसका विड्रॉल कर सकते हैं बिना किसी लंबी प्रोसेस के या ऑफिस के चक्कर लगाए हुए। जो राज्य बीमा एवं प्रावधि निधि विभाग के द्वारा यह नया आदेश लागू कर दिया गया है दिनांक 14/10/2021। इसके अनुसार आप देख सकते हैं कि दिनांक 13/10/2021 से यह सेवा जो है प्रारंभ की जा चुकी है। स्वचालित प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया के तहत आप अंशदाताओं द्वारा प्रविधि निधि के आहरण हेतु आवेदन किए जाने पर रियल टाइम बेसिस पर ऑटो पेमेंट ऑर्डर जारी होकर पे मैनेजर के माध्यम से आपके खाते में स्वीकृत आहरण राशि का जमा हो जाएगा। तो हम पहले अपनी राशि जान लेते हैं। या GPF जिनका कटौती होती है वे अब स्वयं अपनी राशि जो है बैंक खाते से जिस तरीके से हम निकालते हैं वैसे ही आप साथियों अपनी राशि को आ, निकाल सकते हैं। तो इसमें जो सेवा काल दिया गया है इसकी कुछ शर्त जो रखी गई है, यदि 5 से 15 वर्ष तक की सेवा हो गई है तो आप आहरण प्रतिशत जो है 10% है। 15 से अधिक किंतु 25 वर्ष से कम होने पर 30% है। पच्चीस पच्चीस वर्ष से अधिक किंतु 30 वर्ष से कम सेवा पर 40% है और 30 वर्ष से अधिक सेवा पर जो कि अधिकतम उस पर 50% आप निकाल सकते हैं। तो अधिकतम राशि जो हम विड्रॉल कर सकते हैं वह साथियों 50% है और 30 वर्ष से कम और 25 वर्ष से अधिक होने पर 40% की राशि आप निकाल सकते हैं। इसके लिए जो एक अलग प्रोसेस है वो आप वीडियो को पूरा देखिए तो आप 90% राशि भी निकाल सकेंगे इसके द्वारा। GPF आहरण की प्रक्रिया जो है वह इस प्रकार से रहेगी। आपको एसएसओ आईडी से एसआईपीएफ पोर्टल पर जाना है। पहले आप एसएसओ आईडी से लॉगिन करेंगे और फिर एसआईपीएफ पोर्टल जो नया बना दिया गया है उस पर न्यू वाले पे आपको क्लिक करना है। वहाँ पे यह सुविधा हमें मिलेगी। उसके बाद आपको GPF ट्रांजैक्शन पर जाकर के क्लिक करना है और wihdraw, wihdraw में आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, auto process and manual process. तो ऑटो प्रोसेस के लिए आपको किस तरीके से करना है, मैनुअल प्रोसेस के लिए किस तरीके से करना है, पहले हम इनमें अंतर जान लेते हैं। जो ऑटो प्रोसेस होगा साथियों उसके अंदर आपको जो अधिकतम सेवा नियम के अनुसार, जो कि ये वाला नियम है आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसके अनुसार जो ऑटोमेटिक आपका राशि बनती है आहरण करने की, विड्रॉल करने की, वो आपको शो हो जाएगी। तो उसके अनुसार ही आपको वह राशि भर के और आहरण के लिए भरना होगा, विड्रॉल अमाउंट जहाँ पे बताया जाएगा। जबकि जो मैनुअल प्रोसेस होगा उसके अंदर आप पिचहत्तर प्रतिशत तक राशि निकाल सकते हैं। जी हाँ साथियों, आप पिचहत्तर प्रतिशत तक राशि आप निकाल सकते हैं। पहले एक कारण का चयन करना होगा, उसके बाद आपको पिचहत्तर प्रतिशत तक राशि वहाँ पे उपलब्ध हो सकती है। और यदि आपके रिटायरमेंट में साठ महीने अथवा उससे कम अवधि है तो आप नब्बे प्रतिशत तक की राशि भी निकाल सकते हैं। तो इस जो प्रोसेस दी गई है, ये सारी यहाँ पे प्रोसेस दी गई है, इसको हम लोग एक चार्ट के द्वारा समझते हैं जिससे कि आपके लिए भी सरल होगा। आप कॉपी पेन लेकर के बैठिए और उस चार्ट की सहायता से आप भी इसके ऑप्शंस को उतार लीजिए। तो यदि आपको सहायता की ज़रूरत पड़े तो आप उसको फटाफट से उसी ऑप्शंस पर जा कर के क्लिक करके आप सरलता से अपने जो है विड्रॉल कर सकते हैं। साथियों, आप देख सकते हैं ये चार्ट आपकी सहायता के लिए बना दिया गया है। सबसे पहले हमने S S O I D पर लॉगिन कर लिया और S S O I D पर लॉगिन करना लगभग सभी को आता है। इसके बाद आप एस I P F का न्यू जो पोर्टल है वहाँ पे ऑप्शंस आ जाते हैं, वो उस पर आप जाएंगे और GPF को खोलेंगे। GPF को खोलने के बाद वहाँ पे आपको GPF ट्रांजैक्शन पर क्लिक करना है, फिर उसके बाद आपको wihdraw पर क्लिक करना है। तो नंबर एक, नंबर दो, तीन, चार और ये पांचवा जो प्रोसेस आएगा, यहाँ से मेन प्रोसेस आपकी स्टार्ट हो जाती है। आगे आप देख सकते हैं इसमें आपको साथियों <clears throat> दो जो है ऑप्शंस मिलेंगे, ऑटो प्रोसेस और मैनुअल प्रोसेस। तो ऑटो प्रोसेस में आपको बता दिया गया है जितने की आपकी सेवा वर्ष के अनुभव के आधार पर जो राशि निर्धारित है पचास प्रतिशत जो कि अधिकतम होएगी। आपको वह चार्ट आपको पहले ही शो कर दिया गया है। तो जो अधिकतम राशि पचास प्रतिशत है और यदि आपके पाँच या दस वर्ष ही हुए हैं तो दस प्रतिशत ही है उसमें। तो ये आप चार्ट में पुनः देख सकते हैं। मैनुअल प्रोसेस की जो प्रक्रिया है वह अलग रहेगी, तो उसमें आपको पचहत्तर प्रतिशत तक की राशि प्राप्त हो सकती है। अब हम आगे देखते हैं, यदि आप ऑटो प्रोसेस पर आ, क्लिक करते हैं तो इसमें आपको एक राशि शो हो जाएगी, ठीक है, जितनी की आपकी बनती है। तो वहाँ पे जाने के बाद आपको wihdraw अमाउंट जो है वो पूर्ण अंक में भरना है, ये हमें ध्यान रखना है। wihdraw अमाउंट ऑप्शन आएगा, इसको राशि को आपको पूर्ण अंक में आप भरेंगे। फिर उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन दबाना है। नेक्स्ट दबाते ही आपकी जो बैंक डिटेल्स जहाँ पे पे मैनेजर में दी हुई डिटेल्स है वो आ जाएंगी, जहाँ पे आपकी सैलरी जमा होती है वो खाते की डिटेल्स आ जाएंगी। इसको आप अच्छे से चेक कर लेंगे क्योंकि राशि आपकी यहीं पे जमा होनी है।
ये चेक करने के बाद आपको वैलिडेट बटन दबाना है। तो जब हम वैलिडेट बटन दबाएंगे तो वह आधार या जन आधार पूछ सकता है और रजिस्टर्ड नंबर पर एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी हमें वहाँ पे उपयुक्त जो स्थान दिया जाएगा वहाँ पे हमें ओटीपी को भरना होगा। तो आप अपना मोबाइल और जन आधार, आधार की जो कॉपी है अपने पास ज़रूर रखिएगा। इसके बाद आपको पेमेंट इनिशिएट करना होगा। पेमेंट इनिशिएट करने के पश्चात ये राशि जो है आपके बैंक खाते में, जहाँ पे आपकी सैलरी जमा होती है, उस खाते में जमा हो जाएगी। तो ये तो प्रोसेस थी साथियों ऑटो प्रोसेस जब आप करते हैं। यदि आप मैनुअल प्रोसेस पर दबाते हैं जिसमें कि आप पचहत्तर प्रतिशत राशि ले सकते हैं, वहाँ पे और नब्बे प्रतिशत राशि आपको उपलब्ध रहेगी यदि आपके रिटायरमेंट में साठ माह या उससे कम अवधि का जो है समय रहता है, तो आप नब्बे प्रतिशत तक राशि वहाँ पे भर सकते हैं। यहाँ पे पहले जो एक अलग ऑप्शन होगा वो होगा रीज़न फॉर विड्रॉल। यदि आप मैनुअल प्रोसेस करते हैं उसमें से आपको विकल्प दिए जाएंगे, उचित विकल्प का चयन करना है और उसके बाद आपको वापस से यही प्रोसेस फॉलो करनी है। तो यह प्रोसेस वही रहेगी। Withdrawal अमाउंट, withdrawal अमाउंट को पूर्णांक में भरेंगे, फिर नेक्स्ट बटन, नेक्स्ट करते ही बैंक डिटेल्स आएंगी, फिर वैलिडेट करेंगे, ओटीपी आपको आ जाएगा आपके रजिस्टर्ड नंबर पर। ओटीपी भरने के बाद यहाँ पे फिर से आपके पास सीधे ही मैनुअल प्रोसेस जब आप कर रहे हैं तो वहाँ पे सक्सेसफुली लिखा हुआ आएगा, अर्थात सीधे ही आपके बैंक खाते में राशि जमा हो चुकी होगी। तो आप अपना बैंक खाता ज़रूर चेक कीजिएगा इसके बाद। और यहाँ से ये चेक होने के बाद में जो जिला कार्यालय वगैरह हैं वह अपनी प्रोसेस को करेंगे। तो आप भी अलर्ट रहिए और ऑफिस में भी सूचना हो जाती है इस चीज़ की। तो आपको बहुत बहुत बधाई। अब आप अपनी राशि के लिए टेंशन में मत रहिएगा कि किस तरीके से ऑफिस के चक्कर लगाने पड़ेंगे, तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आप पहले ही अपनी राशि का विड्रॉल कर सकते हैं। धन्यवाद। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो do share and do subscribe my channel. Subscription कुछ भी कॉस्ट नहीं करता है, आपको डिस्टर्बेंस ना हो इसके लिए आप नोटिफिकेशन आइकन जो होता है उसको बेल आइकन को मत दबाइएगा, but do subscribe SK Helping Hand Tutorials. Thank you.